नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महा डिबेट का, जिसमें आज बात पहचान पर सवाल तो क्यों मचा है सियासी बवाल। उत्तर प्रदेश में कांवड़ के रूट में आने वाली दुकानों पर दुकानदारों को अपने अपने नाम लिखने का आदेश जारी किया गया। उसके बाद उत्तराखंड में भी UP की तर्ज पर यह आदेश जारी किया गया। अब UP उत्तराखंड से होते हुए मध्य प्रदेश में भी दुकानों पर नाम लिखने की यहां अनुमति मांगी जा रही है। बीजेपी विधायक रमेश मेंदोला ने मांग की है। इसको लेकर सीएम डॉक्टर मोहन यादव को खत लिखा है। कांग्रेस को इस पर ऐतराज है और सीएम डॉक्टर मोहन यादव को पत्र लिखकर कहा है कि इससे दलितों पर पूर्वाग्रह की आशंका है। दुकान पर नाम, लेकिन सियासत का क्या है काम। दुकान का पूछा नाम, क्यों मचा कोहरा?
उनका नाम, उनकी दुकान का नाम और उनका पता कि ये राजेंद्र दीक्षित है, फलाना इसकी दुकान है, उसमें बुराई क्या है, नाम लिखना लिखा होना चाहिए।
UP, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, पहचान पर क्यों कलेश?
ये बेहद आपत्तिजनक मांग है और इसका कारण ये है कि आप देखें कि दलितों के खिलाफ आज भी इस समाज में पूर्वाग्रह जो है मौजूद है।
अपनी स्वयं की आइडेंटिटी डिस्क्लोज करने में किसको आपत्ति है? नियम में भी किसी भी दुकान के बाहर आपको प्रोपराइटर का नाम लिखना है।
आस्था पर सवाल या फिर सियासी चाल? पहचान पर सवाल, मचा सियासी बवाल। UP की तर्ज पर MP में भी दुकानों पर नाम लिखने की मांग उठने लगी है, जिस पर सियासत भी गर्मा गई है। बीजेपी की मांग पर कांग्रेस ने हमला बोला है। कांग्रेस ने बीजेपी पर जाति धर्म की राजनीति करने का आरोप लगाया है। आखिर दुकान पर नाम लिख दिया जाए तो इससे क्यों आपत्ति है? आज इसी पर करेंगे Maha Debate. दुकान और उस पर दुकानदार का नाम, मच गया कोहराम। अभी मध्य प्रदेश में सिर्फ ये मांग उठी है, अगर लागू कर दिया गया तो क्या होगा, आज इसी पर होगी Maha Debate. लेकिन पहले देख लेते हैं Maha Debate के सवाल। पहला सवाल Maha Debate का रहेगा कि दुकान पर नाम लिखने से कांग्रेस को आपत्ति क्यों है, या फिर किसी दुकानदार को आपत्ति क्यों हो सकती है? दुकान उसकी तो नाम भी उसका होना चाहिए। दूसरा सवाल रहेगा, धर्म आस्था की बात लाकर यहां राजनीति कौन कर रहा है?
तीसरा और आखिरी सवाल रहेगा कि नाम से पहचान तो सियासत का क्या है काम? इन्हीं तीन सवालों के इर्द गिर्द आज की मध्य प्रदेश की महा डिबेट रहेगी और मेरे साथ खास मेहमान भी जुड़ चुके हैं। बीजेपी की प्रवक्ता हैं वंदना त्रिपाठी जी, वो मेरे साथ जुड़ चुकी हैं। कांग्रेस के प्रवक्ता हैं अमित शर्मा जी, वो भी आपको टीवी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट तनु दीक्षित जी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, एडवोकेट भी हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो जुड़ चुके हैं हमारे साथ। और वरिष्ठ पत्रकार धनंजय प्रताप सिंह जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। अमित जी, पहला सवाल मेरा आपसे रहेगा। मेरा नाम अपर्णा मौजम है, आपका नाम अमित शर्मा है। जब हम अपनी पहचान अपने नाम के साथ ही दूसरे से मुखातिब होते हैं, रूबरू होते हैं, अपना परिचय कराते हैं, तो फिर दुकानदार को दुकान में नाम लिखने के लिए कह दिया गया तो इतना हंगामा क्यों मचाया हुआ है?
देखिए अपर्णा जी, किसी को कोई आपत्ति नहीं है दुकान के नाम में। और मैं आपको बता दूं कि नगर निगम में मैं पार्षद रहा हूं। कोई भी दुकान खोलने से पहले उस दुकानदार को, दुकान मालिक को अपना गुमास्ता बनाना पड़ता है। अगर वो हिंदू है तो वो हिंदू, उसका नाम अमित शर्मा लिखा जाएगा। अगर वो मुसलमान है तो उसका नाम फारूक लिखा जाएगा। अगर वो सिख है तो उसका नाम सिख में गुरविंदर सिंह लिखा जाएगा। तो पहले से ही आपत्ति किसी को नहीं है। जो नियम और कानून बने हैं नाम के, वो पहले से गुमास्ता में मेंशन होता है और हर गुमास्ता हर दुकानदार की सामने रखा लगा रहता है।
हम्म
तो अब ये नई प्रक्रिया के बड़े-बड़े बोर्ड लगाओ, इससे क्या धार्मिकता पिच पर खेलना चाहती है भारतीय जनता पार्टी? हमें उस पर भी आपत्ति नहीं है। हम तो सीधा ये कहते हैं कि इतने शहरों के नाम बदल दिए गए, इतनी सड़कों के नाम बदल दिए गए, इतने बार धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश करी, तो भी कांग्रेस काशी जीती ना, तो भी अयोध्या काशी अयोध्या जीती ना, तो भी रामेश्वरम कांग्रेस जीती ना, क्योंकि भगवान भी नहीं चाहता कि किसी के नाम के आधार पर, नाम के आधार पर किसी राजनीति को करा जाए।
काशी कांग्रेस कैसे जीत गई?
अब उस समय उस मां को दर्द होगा जब देश की सेना के लिए भर्ती कर कर और देश की शहादत की जाती है, शहीद होते हैं, हम पाकिस्तान से लड़ते हैं। तो हाल ही में अभी अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने अब्दुल माजिद को कीर्ति चक्र प्रदान किया है, सैफुल्लाह कादरी को शौर्य चक्र प्रदान किया है, मुस्तफा बोहरा को शौर्य चक्र प्रदान किया है। और इस देश में कई ऐसी चीजें हैं कि जो शहादत के लिए देश पर कुर्बान हो गए। अब हम कांवड़ यात्रा के लिए कहना चाह रहे हैं उत्तर प्रदेश में कि अब नाम लिखना है। अरे हमें किसी पर आपत्ति नहीं है। ये भगवान राम जो हैं वो मर्यादा के लिए जाने जाते हैं। इस देश में मर्यादा किसी के कहने से तार तार नहीं होने वाली, मर्यादा रहेगी और मैं समझता हूं इस लोकतंत्र को बचाने के लिए मर्यादा जरूरी है।
नहीं नहीं नहीं, ठीक है, मैं समझ गई आपकी बात। आपत्ति आपको भी नहीं है तो फिर इतना हंगामा क्यों है? दुकानदार जिनकी दुकान है उनको अपना नाम लिखने में आपत्ति नहीं है, फिर आपत्ति जता कौन रहा है? मिथुन अहिरवार ने कांग्रेस के लेटर हेड पर ये चिट्ठी लिखी है और मैं आप भी मोबाइल से पढ़कर सुना रहे थे, मैं भी पढ़कर सुना देती हूँ कि लिखा है कि आपके एक विधायक के द्वारा मध्य प्रदेश में भी यही कृत्य करने की मांग की गई, जिसका दलित समाज की ओर से एवं कांग्रेस पार्टी की ओर से मैं विरोध करता हूं। क्यों विरोध हो रहा है? कौन पूर्वाग्रह से ग्रसित है यहां पर?
अपर्णा जी, आप उस चिट्ठी को ध्यान से पढ़िए, वो चिट्ठी मेरे पास भी है। उस चिट्ठी में ये नहीं कहा कि हमें किसी हिंदू धर्म की, किसी मुसलमान की या किसी जाति पर आपत्ति है। हमने ये कहा कि इस तरीके से जो पहले से गुमास्ता बनता है, दुकानदार का नाम पहले से लिखा जाता है, अब बड़े-बड़े बोर्डों में उसका नाम लिखा जाए जिससे जाति को आइडेंटिफाई करना है, उन्होंने उस धार्मिक उन्माद फैलाने वाली मानसिकता पर आपत्ति दर्ज की है।
नहीं नहीं, आप लोग ये कह सकते हैं कि देखिए नियमों का पालन करने के दौरान उत्पात ना मचे, किसी गरीब को नुकसान ना हो, आप ये मांग कर सकते हैं कि इंप्लीमेंटेशन किस तरह से हो रहा है वो ध्यान दिया जाए, लेकिन खामखा इस बात को लेकर हंगामा मचाना, जबकि ये कानून 2011 में ही लागू हो गया था और उसके बावजूद भी आपका विरोध।
बाकी किसी बात पर कोई आपत्ति नहीं है।
जी अमित जी बताइए।
अब अपर्णा जी, मैंने कहा ना, कई शहरों के नाम बदल दिए गए, कई सड़कों पर नाम बदल दिए गए। अरे भैया, बोर्ड की इच्छा है, आपको मध्य प्रदेश में भी ये करने की वो भी इच्छा पूर्ति कर लीजिए। मतदाता जागरूक है, हर व्यक्ति अपनी नौकरी चाहता है, सद्भाव से रहना चाहता है और अपने प्रदेश और देश को आगे बढ़ाना चाहता है।
ठीक है,
संकट हमें नहीं है, संकट तो उस मानसिकता का है जो कहीं ना कहीं धार्मिक पिच पे खेलने की बात पर, हर बात पर राजनीति करना चाहता है।
ठीक है, वंदना जी से मैं जवाब ले लेती हूँ इसी बात पर। वंदना जी, आपकी पार्टी ने मध्य प्रदेश में तो बेहतरीन प्रदर्शन किया, सीएम डॉक्टर मोहन यादव की अगुवाई में 29 की 29 सीटें। kanwar yatra का जिक्र आता है, सावन का इतना पवित्र महीना शुरू हो रहा है, कल पहला सोमवार को पहला सोमवार पड़ेगा, उसके बावजूद भी इस तरह की बातें उठाकर क्यों माहौल खराब करना चाहती है आपकी पार्टी? नियम तो पहले से ही है ना।
समस्त पैनल को नमस्कार। देखिए, सबसे पहले तो मैं अमित जी को याद दिला दूं कि 2006 में जो food safety and standards act आया था, उसमें ये कहा गया था कि जो भी व्यक्ति कोई फूड रिलेटेड आइटम से कोई भी रिलेटेड बिजनेस खोलेगा, उसमें उसको प्रोपराइटर का नाम लिखना होगा। और ये जो एक्ट आया था ये कांग्रेस के जमाने में आया था। तो आज कांग्रेस पार्टी को इस एक्ट से और इस एक्ट के तहत जो नियम बने उससे आपत्ति क्यों हो रही है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा।
पहली चीज तो ये। दूसरी चीज आप ये बताइए कि रिलीजियस सेंटिमेंट्स नाम की भी कोई चीज होती है। अगर कांवड़ियों को की ये डिमांड है, कांवड़िया कांवड़िया ये चाहते हैं कि जिस भी दुकान से वो भोजन करना चाहे वो करे, जहां की वो चाय पीना चाहे पिए, तो इसमें अमित जी या कांग्रेस पार्टी को क्यों आपत्ति है? हर व्यक्ति स्वच्छंद है। हम भी बाजार जाते हैं, हम ये नहीं देखते कि दुकान पे किसका नाम लिखा है। अगर हमें उस दुकान से कपड़े खरीदने, इंदौर में पाकीजा नाम की दुकान से जिसको कपड़े खरीदने हैं वो फेमस दुकान है, वो खरीदता है। भोपाल में हकीम से जिस हिंदू को भोजन करना है, जिस हिंदू को खाना खाना है, वो खाता है। तो नाम लिख देने से क्या आपत्ति है, मुझे ये बात समझ में नहीं आती। इसको मुद्दा क्यों बनाया जा रहा है? कारण मैं बता देती हूँ। कारण ये है कि कांग्रेस पार्टी ने एक तुष्टीकरण का चश्मा पहन रखा है और हर बात को उस तुष्टीकरण के नजरिए से ही देखते हैं।
ठीक है,
अब प्रोपराइटर का नाम लिख देना, इसमें क्या गलत है? अमित जी, आप और मैं भी तो एक दूसरे को एक दूसरे के नाम से जानते हैं, तो नाम में आपको क्या आपत्ति है? और अगर नाम बड़े बड़े अक्षरों में लिखा जाए तो ये खुशी की बात है। क्या किसी व्यक्ति का नाम, नाम ही तो हमारी पहचान है, हमारा अस्तित्व है। नाम लिखने पर आपत्ति, ये तो कोई मुद्दा ही नहीं बनता है। ये तो food safety and standards act आप ही लोग लेके आए हैं, जिसे हम फॉलो करवा रहे हैं। फिर आप क्यों आपत्ति उठा रहे हैं? मुझे ये बात बिल्कुल समझ में नहीं आ रही कि कांग्रेस पार्टी ये हिंदू muslim फिर से क्यों ला रही है। अगर दुकान पर नाम लिखा जाएगा तो हिंदू का भी लिखा जाएगा, muslim का भी लिखा जाएगा, सिख का लिखा जाएगा, ईसाई और पारसी का भी लिखा जाएगा। तो आखिर ये हिंदू muslim का
नहीं, लेकिन देखिए तेरह साल बाद आपके विधायकों को चिट्ठी लिखनी पड़ रही है कि देखिए उत्तर प्रदेश की तर्ज पर ऐसा कीजिए। 2011 का कानून था ना ये तो, लेकिन अब क्या वो भी सियासी पिच तैयार कर रहे हैं क्या?
देखिए 2000 अपर्णा जी 2011 में बने food safety and standards regulation, जो कि लाइजनिंग एंड रजिस्ट्रेशन ऑफ के लिए बनाया गया था, उसके तहत ये चीजें हो रही हैं।
वंदना जी, आपके ऑडियो में ग्लिच है, टेक्निकल कुछ ग्लिच है, मैं वापस रिकनेक्ट करवा रही हूँ आपको, उसके बाद मैं आपकी बात कंप्लीट करवाती हूँ। लेकिन इसी बात पर धनंजय जी, मैं अब आपके पास आ रही हूँ। व्हाट्स इन अ नेम, जिसने कहा उसका नाम उस लाइन के नीचे लिखा गया था, लेकिन उसके बावजूद भी मेरा सवाल यहाँ पर यह उठता है कि जो दुकानदार हैं अगर वो नाम लिखने को लेकर ऐतराज नहीं कर रहे हैं, यहाँ ग्यारह के कानून में चिट्ठी अब लिखी जा रही है, कांग्रेस का हंगामा पूर्वाग्रह को लेकर है, सब अपनी अपनी बैटिंग पिच तैयार कर रहे हैं क्या?
देखो अपर्णा, मैं आपको <clears throat> बताना चाहूंगा, चालीस बयालीस साल पहले जब हम प्राइमरी स्कूल में पढ़ते थे तब एक रास्ते में दुकान पड़ती थी, उसका नाम था रोजी जनरल स्टोर्स, और नीचे बोर्ड लगा था और उसमें लिखा रहता था प्रो फिरोज लालानी।
हम्म हम्म
एक दुकान होती थी चश्मे वाले की, उसका नाम था हासम भाई कासम भाई चश्मे वाले। तो ये कानून तब नहीं बना था, लेकिन हर दुकान में एक बोर्ड लगा रहता था, उसमें उसका प्रोपराइटर कौन है, उसमें अपने शॉर्टकट में प्रो करके अपना नाम लिख देता था। तो ये कोई नई बात नहीं है और ये दरअसल सियासत का ये विषय भी नहीं है। लेकिन आज जो इस मुद्दे पर सियासत हो रही है उसकी वजह दूसरी है। इसको आप राजनीतिक नजरिए से देखिए तो उत्तर प्रदेश में भाजपा की जो जमीन खिसकी है उसके बाद भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास वाला जो एजेंडा था उनका, उसको छोड़ करके अपने कोर एजेंडे में वापस आ रही है।
हम्म।
ये लड़ाई उस विषय की है कि भाजपा ने जितने प्रयोग किए कि हम लाभार्थी वर्ग के वजह से की बदौलत लोकसभा चुनाव जीत लेंगे या दूसरे अपनी योजनाओं की बदौलत लोकसभा चुनाव जीत लेंगे, वो भाजपा का प्रयोग सफल नहीं रहा। और कुल मिलाकर के ये सामने आया कि अगर आगे सर्वाइव करना है तो हमारा कोर एजेंडा ही पर ही लौटना हमको उचित है।
बेहतर रहेगा जी।
और यही यही वजह है कि आज पूरे देश में पूरे देश में इसको मुद्दा बनाया जा रहा है।
हम्म
ये अपना मेरा मतलब आ, सोचना है।
जी, आपने बहुत ही बहुत वैलिड पॉइंट यहाँ पर उठाया है, क्योंकि इस बात को तो शुभेंदु अधिकारी ने भी खुलकर कहा कि देखिए बाद में भले उन्होंने सफाई दी हो कि मेरे बयान को गलत तरीके से लिया गया, लेकिन सबका विकास सबका विश्वास तमाम चीजें बातें छोड़कर जो हमारा हिंदुत्व की लाइन है उसको पकड़ के रहना होगा। और सबसे बड़ा हिंदू कौन है, कट्टर हिंदू कौन है, क्या उसको लेकर लड़ाई आगे तेज हो जाएगी? जवाब मैं लूंगी अमित जी आपसे, लेकिन पहले दीक्षित जी मैं आपके पास आ रही हूँ, बताओ लॉयर आपसे समझाए हमें जो ये एक्ट है, जो कानून पहले से ही है, उसको लेकर अभी क्यों हंगामा हो रहा है और कानून की पेचीदगियां क्या है, जरा बता दीजिए।
देखिए, मैं आपको बताऊं, ये कानून जो है 1968 से वैलिड है। उसका एक जो मेजर जो न्यू फ्रेश कानून आया था जिसे हम खाद्य सुरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 यानी food safety and standard act 2006 बोलते हैं। उसके बाद 2011 में एफएसएसआई का एक अगेन अमेंडमेंट आया। तो देखिए क्या है, इन सभी के अंदर ये बहुत ज़रूरी रूप से मैंडेटरी किया गया था कि जितनी भी शॉप्स होंगी उनके बोर्ड के ऊपर जो प्रोपराइटर है, जो ऑनर है उस शॉप के, उनका नाम, साथ ही साथ लाइसेंस का नंबर जो भी उनको मिला है वो निश्चित रूप से होना चाहिए। लेकिन देखिए, ये जो मानक जो होते हैं, स्टैंडर्ड्स होते हैं किसी भी लॉ के, अगर कोई लॉ बना हुआ है और उसको इम्प्लीमेंट कराया जा रहा है तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरीके की विवाद की स्थिति है। आज 2004 से 2014 तक यूपीए की गवर्नमेंट थी, सेंट्रल गवर्नमेंट में मन, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी जो हैं प्राइम मिनिस्टर रहे हैं 10 साल। और हम सभी को याद है कि ये दो बिल, मतलब एक तो आया था जो food safety and standard act 2006, वो भी सन 2023 अगस्त 2006 को लागू हुआ था पूरे देश में। तो एक तो ये आया था, साथ ही साथ एक अभियान केंद्र सरकार के द्वारा जागो ग्राहक जागो, ये अभियान भी जो है केंद्र सरकार ने 2005 में शुरू किया था, जिसके तहत जितनी भी दुकानें हैं उनको अपनी नोटिस बोर्ड पर रेट लिस्ट भी मैंडेटरी रूप से लगाने के लिए निर्देश जारी हुए थे। लेकिन और साथ ही आज उत्तर प्रदेश से इतना बड़ा मुद्दा अगर चल निकला है किसी वजह से भी, तो याद हो कि 2006 में मुलायम सिंह जी चीफ मिनिस्टर थे उत्तर प्रदेश के, और उत्तर प्रदेश में जो सपा की सरकार थी और उन्होंने इस कानून को उस प्रदेश में लागू किया था।
हम्म।
साथ ही साथ उन्होंने ये तक इसमें मैंडेटरी किया था कि वो व्यक्ति से सामान ना खरीदे जो कि अगर दुकानदार संक्रमित हो किसी भी रूप से। तो ये और इस आदेश के अंदर था, तब भी ऐसा कोई विवाद हमको देखने को नहीं मिला। हम यही कहना चाह रहे हैं कि भाई जब विवाद कभी रहा नहीं और देश में अगर कोई नियम है, कोई कानून है, कोई वैधता है किसी चीज़ की, तो उसे निश्चित रूप से वो किसी भी सरकार काल की हो, लेकिन कानून कानून होता है और हमें उसका पालन करना चाहिए। जी अपर्णा जी।
ठीक है, कानून का पालन कानून की तरह होना चाहिए, ना कि सियासी दाव पैतरों की तरह। अमित जी, यहाँ पर जिस तरह से मोहब्बत की दुकान आप लोगों ने शुरू की थी, अब दुकानदार के नाम को लेकर ऐतराज है कि नाम ना लिखे, या फिर आप कह रहे हैं कि वही वो क्या डर मन में इस बात को लेकर है क्या कि बीजेपी को इससे फायदा हो जाएगा, बीजेपी अपने आ, वोट बैंक को सिक्योर कर लेगी?
देखिए, जब भारतीय जनता पार्टी चरम सीमा पर धार्मिक उन्माद और तुष्टिकरण करने पर जब शीर्ष पर थी, जब कांग्रेस चिंतित नहीं हुई, तो अब तो समय ही नहीं है चिंता का। तो जिस जिस कारण से राजनीति का,
चिंतित नहीं हुई, लेकिन भगदड़ मच गई थी कांग्रेस के अंदर।
अरे भगदड़ भगदड़ तो अभी बीजेपी में मच गई अपर्णा जी, थोड़ा बता दीजिए 400 पार जाने वालों की क्या भगदड़ मची है? तो भगदड़ से चिंता नहीं है, कांग्रेस ने तो विपक्ष में भी देखा है और पक्ष में भी देखा है, तो कांग्रेस में की चिंता नहीं है। कांग्रेस तो लड़ना जानती है। और जैसे मैंने कहा कि मूल मुद्दा यह है कि बोर्ड उनके घर पे लगाया जाए कि अपने घर से कौन बेरोजगार है, और बोर्ड अपने घर पे ये लगाए जाए कि महंगाई से कौन परेशान है, बोर्ड उस पर घर पर लगाए जाए कि किस घर में किसान ने आत्महत्या की है, बोर्ड उस घर पर लगाया जाएगा जिस घर पर गरीबी से जो परिवार मर रहा है। अब इन बातों के बोर्ड जो पहले से नियम बनाए हुए हैं, अभी वरिष्ठ वकील साहब बोल रहे हैं, वरिष्ठ पत्रकार बोल रहे हैं कि पहले से नियम है। मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि गुमास्ता जो है उसके ऑथेंटिसिटी के लिए, उसके नाम को लगाने के लिए पहले से नियम बने हुए हैं और हर दुकानदार वो लगाता है। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी का यह कहना है कि बड़े-बड़े बोर्ड लगाकर उस पर जो है रजिस्ट्रेशन मत लिखिए, नाम लिखिए कि ये अमित शर्मा की दुकान है, ये शरीफ की दुकान है, ये मौलाना की दुकान है, ये सिख की दुकान है। मेहरबानी करके इन बाट इन हिस्सों में भारत को बांटने की कोशिश ना करें और एक साथ होकर भारत को आगे बढ़ाने पर जोर दें।
नहीं अमित जी, ये बता दीजिए ना, पहले से कहाँ, क्या पहले से ये बंटवारा नहीं है क्या? जो क्रिश्चियन स्कूल्स होते हैं वो सेंट सेंट जोसेफ, सेंट जॉर्ज, इस तरह के नामों से होते हैं। पहले से ही है ना, मदरसों में अलग जो muslim नाम अपनी अलग पहचान होती है। बतौर ग्राहक, बतौर दुकान, बतौर ग्राहक, बतौर कस्टमर, तो ये तो मेरा भी हक बनता है ना कि मुझे ट्रांसपेरेंसी रहे, मुझे पता रहे कि मुझे कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है, और मेरी चॉइस पर भी होगा। मैं शुद्ध शाकाहारी हूँ तो मैं कहीं और जाऊंगी नहीं, अगर मैं शुद्ध मांसाहारी हूँ तो फिर मेरी प्रेफरेंस भी वही रहेगी। वो तो पहले से ही क्लियर है ना, ये तो एक फॉर्मेलिटी है नियम की शक्ल में।
अरे तो अपर्णा जी, इस फॉर्मेलिटी पे हमें कोई आपत्ति नहीं है। भारतीय जनता पार्टी पूरा परीक्षण और इंप्लीमेंट करता रहे, हमें कोई किसी से आपत्ति नहीं है। और जिस तरीके से बोर्ड छोटे लगे हो वहां बड़े बड़े बोर्ड लगवा दीजिए। और मेहरबानी करके ये सारा जो राजनीतिक षड्यंत्र कर रहे हैं, आप विचार करिए, जो वैष्णो देवी की यात्रा में जाते हैं, जिस अब्दुल के घोड़े पर बैठ के हम दर्शन करने जाते हैं, वो जवाब मांगेगा। और जिस तरीके से धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, जब हम अमरनाथ जाते हैं और कोई हिंदू परिवार जो है वो घायल हो जाता है, जिसको वहां के लोकल लोग मदद करते हैं, उसकी बैसाखी पर कई चार लोग बुजुर्गों को, हिंदू परिवार को लेकर अमरनाथ के बाबा भोलेनाथ के दर्शन करते हैं। ये सारे प्रश्न मत पैदा करिए कि लोग इन बात पे बात करने लगे कि हु आर यू, कि I am I am in Hindu, I am in मुसलमान। ये सारी बातों पर छोड़ दीजिए। ये ये बताइए कि देश कैसे बढ़ेगा,
कोशिश करी है।
वंदना त्रिपाठी जी, आप लोग धर्म जाति की गहरी खाई पैदा कर रहे हैं और कभी किसी बड़े स्टोर में या बड़े कॉफी हाउस में जाते वक्त तो आप नहीं पूछते हैं ना, वो कॉफी हाउस का ब्रांड नेम मैटर करता है या उसका प्रोप्राइटर नेम मैटर करता है, बताइए जरा।
बेरोजगार कौन है, ये जो जितने,
देखिए, पहले तो मुझे एक बात बताइए अमित जी कि क्या मैंने, मैंने भाजपा के प्रवक्ता होते हुए क्या ये कहा कि हमें नाम से आपत्ति है? हमें नाम से अगर आपत्ति होती तो फिर ये बताइए आप कि हलाल का सर्टिफिकेट लगाना क्यों जरूरी है? बहुत सारे ब्रांड्स को, बहुत सारी कंपनीज को ये क्यों ऑथराइज किया गया है कि वो हलाल का सर्टिफिकेट लगाएंगे और तभी उनका प्रोडक्ट बिकेगा, ऐसा क्यों किया गया है?
अरे कई लोग बेरोजगार जो रोजगार मांगने के लिए हलाल हो रहे हैं, आप उन पर चिंता करिए।
इसकी, इसकी भी वजह बता दीजिए आप। हमने नहीं कहा कि अगर हम पीड़ित हैं तो हम डॉक्टर के यहाँ जाएंगे तो पूछेंगे।
ये हलाल की बातें मत करिए। जो बेरोज रोज जो पढ़ लिख कर बेरोजगार जो लाठी खा रहा है, हलाल हो रहा है, आप मेहरबानी करके उसकी चिंता करिए मेरी बहन।
आप ये बताइए मुझे कि आप ये बताइए कि टीचर से कभी स्टूडेंट पूछता है कि आपका नाम क्या है?
आप ये हलाल के और इन सब की बातें चर्चा मत करिए, ये शोभा नहीं देगा आपको।
गुरु से कभी नहीं पूछा जाता तुम आपकी जाति क्या है, का ज्ञान पूछा जाता है। तो हमने तो कभी ये धार्मिक उन्माद नहीं फैलाया, फैलाने का काम आप खुद करते हैं और नाम भारतीय जनता पार्टी का लगाते हैं।
आप अगर हिंदू हैं, सनातन धर्म में जो सिखाया गया है आप उसका पालन करिए, सद्भाव के साथ, एक साथ के साथ, लोकतंत्र के साथ और भारत के संविधान के साथ चलने का प्रयास करिए।
कल दिग्विजय सिंह जी कह रहे थे कि अगर थाने में सुंदरकांड होता है तो थाने में बकरा भी कटना चाहिए, अगर थाने में मंदिर है, सुंदरकांड हो रहा है तो क्यों आपत्ति है?
उन हिंदू बच्चों की चिंता करिए जो बेरोजगार बैठे हैं, उन हिंदू बच्चों की चिंता करिए जो आपके मंत्री जो है नीट परीक्षा में दलाली लेकर पर्चा लीक करते हैं।
थाने में मंदिर है हनुमान जी का और सुंदरकांड हो रहा है तो बकरा बकरी वहां खिलानी चाहिए।
आप उन हिंदी लड़कियों की चिंता करिए जो राक्षस बने हुए कई लोग भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेता बलात्कार में शामिल हैं।
ये बात किसने छेड़ी? भाजपा के नेता या
उस लखीमपुर की हिंदू लड़की की चिंता करिए जिसको जला दिया गया।
करने का आप लोग करते हैं, हम नहीं, हम तो सिर्फ कह रहे हैं कि फूड एक्ट के अकॉर्डिंग प्रोपराइटर का नाम
मेहरबानी करके इन पर राजनीति मत करिए।
हम फूड एक्ट के अकॉर्डिंग प्रोपराइटर का नाम लिखने की बात कर रहे हैं, इसके अलावा हमने कोई तुष्टिकरण की बात नहीं करी। हिंदू भी अपना नाम लिखेगा, मुसलमान भी अपना नाम लिखेगा, सिख भी लिखेगा, पारसी और ईसाई सब लिखेंगे। आपको क्यों हिंदू muslim ही दिखाई दे रहा है, ये, ये समझ में नहीं है।
पहले से लिखते आए हैं, आप जानकारी ले लीजिए, पहले से लोग लिखते आए हैं, ये मुद्दा नहीं है।
वो
तो मुद्दा नहीं है,
मुद्दा है
लिखते आए
यही तो हम
महंगाई,
हैं, लिखते
कह रहे हैं कि मुद्दा नहीं है,
मुद्दा है
रहेंगे तो
लेकिन मुद्दा
रोजगार।
आपको आपत्ति क्यों है?
बनाया क्यों जा रहा है सियासत की पिच पर?
ये रोजगार, इस
मुद्दा नहीं है, नाम जिसकी
सियासत आपने
पर घी
दुकान है
गरम की है, इस
डालने की आग
उसको नाम लिखने से
पार्टी ने गरम की है।
दहलाने की कोशिश मत करिए।
ऐतराज नहीं, जो ग्राहक जा रहा है वो उसकी अपनी व्यक्तिगत स्वतंत्रता है कि वो कहाँ जाए कहाँ नहीं, कहाँ नहीं जाए, उसके बावजूद भी हंगामा मचा हुआ है। बहुत धन्यवाद मध्य प्रदेश की महा डिबेट में आप सभी का शामिल होने के लिए। और नाम को लेकर ये झगड़ा है, पहचान को लेकर झगड़ा है, कलेश मचा हुआ है। जिसकी दुकान है वो अपना नाम ईमानदारी से छाप कर लगा रहा है, लेकिन फिर भी सियासी हल्ला हंगामा जारी है। MP की महा डिबेट में इतना ही, खबरें लगातार जारी है, जुड़े रहिए।